नमस्कार, study IQ IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। आज Mudde Ki Baat कार्यक्रम में एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं और यह मुद्दा जुड़ा हुआ है यूरोप के सबसे बड़े नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र पर हमले के संदर्भ में। हम बात करेंगे कि आखिर कौन सा यह ऊर्जा संयंत्र है और इस पर हमले को लेकर करके क्या हाल के समय में घटनाक्रम रहा है और विभिन्न देशों की क्या स्थिति रही है इस इंसिडेंट के संदर्भ में, और साथ-साथ भारत ने इस संदर्भ में, इस बारे में क्या कुछ अपना मत रखा है, क्या कुछ भारत ने कहा है, इस पर भी चर्चा करेंगे। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि भारत ने इस मामले में जो यूक्रेन में यह एक नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है और इसका नाम है Zaporizzia, है ना, Zaporizzia इसका नाम है। इस ऊर्जा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र में रूस और यूक्रेन के बीच में जब युद्ध की स्थिति बनी और तब रूस के द्वारा इस संयंत्र पर कब्जा कर लिया गया और उसके बाद इस संयंत्र पर हमला की भी गतिविधियां चली। इसके बाद इस संयंत्र को लेकर करके, इस प्लांट को लेकर करके चिंताजनक स्थिति देखी गई और इसी के बारे में भारत ने भी हाल के समय में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से संदर्भित एक बैठक हुई। उस बैठक में भारत के जो प्रतिनिधि हैं उन्होंने चिंता जाहिर की कि निश्चित तौर पर रूस के द्वारा ये जो कार्रवाई की गई है, इस नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र पर जो हमला किया गया और उसे कब्जे में कर लिया गया है, यह कार्रवाई रूस की सही नहीं है। आपको मैं बता दूं कि रूस और यूक्रेन के बीच में जब युद्ध की स्थिति बनी तो फिर भारत ने किसी भी स्तर पर कोई पक्ष और विपक्ष वाली स्थिति नहीं रखी, क्योंकि भारत ने हमेशा रूस के अगेंस्ट में जब भी वोटिंग की बारी आई तो वहाँ से वो एब्सटेन अपने आप को किया, अपने आप को दूरी बनाए रखने की कोशिश की। तो ऐसे में भारत के द्वारा इस विषय पर चिंता जाहिर करना अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाता है। आगे बात करते हैं, Zaporizzia नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र पर रूस के द्वारा हमला किया गया था। यही वह संयंत्र है, यही वह न्यूक्लियर powerplant है, है ना। ये है कहाँ पर? ये है यूक्रेन में। जाहिर सी बात है, यूक्रेन में जब है तभी तो रूस ने इस पर हमला कर दिया, है ना। रेडियो एक्टिव रिसाव का खतरा इससे मंडरा सकता है और इसी को लेकर करके चिंता जाहिर की गई है। जाहिर सी बात है कि यह एक नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है और नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र में नाभिकीय ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है और ऐसे में रेडियो एक्टिव पदार्थ यदि एमिट होते हैं, उनका उत्सर्जन हो जाता है, उनका रिसाव होता है किसी भी प्रकार के हमले के कारण, तो इससे जो आम जनजीवन है, आम जनता है, उसको सबसे अधिक नुकसान हो सकता है, है कि नहीं। तो इस लिहाज से यह अपने आप में चिंता वाली स्थिति को जन्म देता है।
हालांकि इस संयंत्र का जो निर्माण है वो बेहद मजबूती के साथ किया गया है। इसके बारे में कहा जाता है कि कंक्रीट की कई मोटी परत से इसका निर्माण किया गया है और साथ ही इसमें स्टील की चादरें भी इस्तेमाल की गई हैं इसकी सुरक्षा के लिए। तो इस लिहाज से यह अपने आप में बेहद मजबूत माना जाता है। लेकिन यह भी चेतावनी दी गई है कि यदि बहुत ही ठोस कार्रवाई की जाती है, बहुत ठोस तरीके से यदि इस प्लांट पर हमला किया जाता है, तब फिर इस सुरक्षा कवच को ध्वस्त किया जा सकता है, है ना। और आने वाले समय में इस संयंत्र पर हमले को लेकर करके जो विभिन्न देशों ने अपने स्तर पर कंसर्न रेस किए हैं, उस कंटेक्स्ट में इसकी चर्चा यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाती है। यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि चिंता का जो मूल कारण है वो कहाँ-कहाँ पर यहाँ पर उभरता है। पहला है कि outdoor spent fuel cooling pool है जो यहाँ पर, वहाँ पर यदि हमला किया जाता है तो जो स्पेंट फ्यूल है जिसको ठंडा करने के लिए उसे कूलिंग पूल में रखा जाता है, तो वहाँ पर यदि हमला हो जाए तो फिर वो इरेडिएटेड जो फ्यूल है वो पूरे वातावरण में फैल सकता है और उससे नुकसान पहुंच सकता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है outdoor spent fuel spent fuel cooling pool. तो बहुत ही आसान है इसको समझना। एक ऐसा पूल है जो कि कूल करता है, कूलिंग करता है, है ना। आपने स्विमिंग पूल का नाम सुना होगा ना, जिसमें लोग तैरते हैं, तो उसी तरीके से यह कूलिंग पूल है जिसमें कूल किया जाता है, ठंडा किया जाता है। क्या ठंडा किया जाता है? तो आउटडोर स्पेंट फ्यूल, है ना, आउटडोर में है। जाहिर सी बात है कि जो मेन नाभिकीय संयंत्र है उसके बाहर में है, परिसर के अंदर में ही है, लेकिन उसे परिसर के बाहरी किनारे पर, बाहरी हिस्से पर इसे बनाया गया है इस पूल को, इसलिए इसे आउटडोर कूलिंग पूल नाम दिया गया है। और यहाँ पर जो स्पेंट फ्यूल है, स्पेंट फ्यूल का मतलब ये हुआ कि जो जिस नाभिकीय ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है इस संयंत्र में, वह नाभिकीय ईंधन अब समाप्त हो चुका है, अपनी ऊर्जा वह खो चुका है, अब उसमें कुछ भी बचा नहीं है, तो अब उस फ्यूल को इसमें डाल दिया जाता है, कूलिंग पूल में डाल दिया जाता है ताकि वो ठंडा हो जाए, है ना। तो इस लिहाज से यदि इस कूलिंग पूल में यदि अटैक किया जाता है, बम्बार्डिंग की जाती है, तो फिर ऐसे में चिंता वाली स्थिति सामने आ सकती है। यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि इस संयंत्र में कई स्तरों पर बम्बार्डिंग की स्थिति, गोलीबारी की स्थिति देखी गई है हाल के समय में, और इस लिहाज से यहाँ पर चिंता की स्थितियाँ देखी जा रही हैं। दूसरी बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जो पंप है और पाइप है उसे भी नुकसान पहुँचने की संभावना बन सकती है कि एक तो जो स्ट्रक्चर है, है ना, इस नाभिकीय संयंत्र का जो स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर को ही नुकसान पहुंचाया जाए।
दूसरा है कि जो इस स्ट्रक्चर से जुड़े हुए अन्य हिस्से हैं उनको नुकसान पहुंचाया जाए, जिनमें शामिल है ये कूलिंग पूल और पाइप और पंप, है ना, क्योंकि इन पाइप और पंपों का भी तो इस्तेमाल किया जाता है नाभिकीय रिएक्टर में। तो यदि इन पाइप और पंप को भी नुकसान पहुंचाया जाए तो उससे इस प्ला-, इस powerplant को बहुत हद तक नुकसान पहुंच सकता है। आगे बात करें तो इस रिएक्टर में ईंधन लंबे समय तक गर्म रहता है, है ना, और ऐसे में यदि इस रिएक्टर को बंद भी कर दिया जाए कुछ समय के लिए तो भी जो इसकी गर्माहट है, इसकी जो उष्मा है, वो लंबे समय तक बरकरार रह सकती है। और ऐसे में यदि इस पर बम्बार्डिंग होती है, इस पर shelling की जाती है, तब फिर वैसे में उसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, है ना। तो ये सारी स्थितियां यहाँ पर निकलकर सामने आ रही हैं। अब एक सवाल यहाँ पर उभरता है ये कि क्या यह चेरनोबिल नाभिकीय दुर्घटना जैसी स्थिति को जन्म दे सकता है? मान लीजिए कि ऐसी स्थिति पनप गई और रूस ने इस संयंत्र पर बहुत तेज हमला कर दिया और इसे भारी नुकसान पहुंचाया, तो एक सवाल जरूर उठता है मन में कि क्या ऐसे में चेरनोबिल नाभिकीय दुर्घटना जो हुई थी 1986 में, क्या उस तरीके की स्थिति पनप सकती है? तो यहाँ पर हमें ये थोड़ा समझना होगा कि चेरनोबिल नाभिकीय दुर्घटना में कौन-कौन से फैक्टर महत्वपूर्ण तौर पर काम कर रहे थे। पहला तो ये है कि चेरनोबिल में शीतलक के तौर पर पानी का इस्तेमाल किया गया था और मंदक के तौर पर ग्रेफाइट का इस्तेमाल किया गया था। यहाँ पर थोड़ा सा आप टेक्निकली समझिए कि शीतलक यानी कि इसे कूलेंट कहा जाता है, है ना, और मंदक इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं मॉडरेटर। क्या कहते हैं? मॉडरेटर, है ना। तो यहाँ थोड़ा सा ये समझ लीजिए कि जो पानी है, पानी का इस्तेमाल शीतलक के तौर पर इसलिए किया गया है, किया जाता है कि जब नाभिकीय संयंत्र में बहुत अधिक गर्माहट हो जाती है नाभिकीय प्रक्रियाओं के माध्यम से, तो फिर उस नाभिकीय संयंत्र को, उस प्लांट को ठंडा करने के लिए पानी का इस्तेमाल किया जाता है, ताकि थोड़ा जो, जो गर्मी है, जो उष्मा है, उसको शांत किया जा सके, उसको रिलीज किया जा सके। दूसरा जो मॉडरेटर है, मॉडरेटर का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है कि जो नाभिकीय प्र-, प्रक्रिया हो-, संपन्न हो रही होती है, जो विखंडन प्रक्रिया संपन्न हो रही होती है, उस विखंडन प्रक्रिया में जो न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन की गति को धीमी करने का काम कौन करता है? तो मंदक करता है। ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी प्रक्रिया ही ठप हो जाती है, बंद नहीं होती है प्रक्रिया, बल्कि उसको म-, मॉडरेट करती है, उसकी गति को धीमी करती है, और इसके लिए ग्रेफाइट का इस्तेमाल किया जाता है। तो चेरनोबिल के कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको बताऊं कि जब चेरनोबिल नाभिकीय दुर्घटना की स्थिति बनी तो उस समय जो पानी था, पानी तो उस उसको तो बंद कर दिया गया, जो कूलेंट था कूलेंट को तो बंद कर दिया गया, लेकिन जो मॉडरेटर जो मॉडरेटर था वो मॉडरेटर काम करता रहा, है ना, और इसके कारण व्यापक पैमाने पर दुर्घटना की स्थिति देखी गई। दूसरा है कि वहाँ पर जो शटडाउन प्रणाली थी उसका डिजाइन भी सही नहीं था, ठीक नहीं था। इसके कारण भी जो यह दुर्घटना हुई थी चेरनोबिल की, ये बहुत ही व्यापक तौर पर देखी गई थी, जानी गई थी, है ना। तो ये सारी स्थितियां यहाँ पर चेरनोबिल के कंटेक्स्ट में समझने लायक हैं। और बाकी यदि हम Zaporizzia नाभिकीय संयंत्र की बात करें या फिर इससे जुड़े हुए अन्य जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उनके कंटेक्स्ट में यदि हम बात करें तो वर्तमान में अब स्थिति ये है, जो कूलेंट है और जो मॉडरेटर है उन दोनों को रिड्यूस किया जाता है, है ना। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि कूलेंट प्लस मॉडरेटर, इन दोनों को रिड्यूस किया जाता है, इन दोनों को कम किया जाता है और इससे नाभिकीय दुर्घटना की संभावना को मिनिमाइज किया जाता है, उसको समाप्त कर दिया जाता है। तो वर्तमान में जो नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र हैं, नाभिकीय पावर प्लांट्स जो भी हैं, उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। कूलेंट और मॉडरेटर दोनों को ही कम कर दिया जाता है, इससे आगे कोई भी दुर्घटना की संभावना नहीं रहती है। जबकि चेरनोबिल के बारे में मैंने क्या बताया कि कूलेंट ने काम करना तो बंद कर दिया, लेकिन जो मॉडरेटर था, मॉडरेटर काम करता ही रहा था और ऐसे में बड़े पैमाने पर जो पावर थी, जो ऊर्जा थी, वह जनरेट होती रही और वह नाभिकीय विस्फोट का कारण वहाँ पर बनी थी। आगे बात करें तो इस पूरे मामले में अब स्थिति क्या दिख रही है, है ना। स्थिति ये दिख रही है कि जी सेवन और संयुक्त राष्ट्र, इन दोनों ने इस मामले पर चिंता जाहिर की है, है ना। विकसित देशों का जो समूह है, group of seven countries, G seven और यूनाइटेड नेशंस, इन दोनों ने इस पूरे मामले पर चिंता जाहिर की है कि रूस ने यदि इस पर कोई नियंत्रण नहीं किया तो हो सकता है कि कल को भारी नुकसान उठाना पड़े। यहाँ तक की स्थिति देखी गई है कि संयुक्त राष्ट्र ने ये भी रूस से कहा है कि आप आईएईए के जो इंस्पेक्शन टीम है उसको जाने दीजिए, है ना, ताकि वहाँ जाकर करके वो चेक कर सके कि जो वहाँ की स्थिति है, वस्तु स्थिति है, वह कैसी है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कहीं कुछ डैमेज हुआ है, और यदि डैमेज होगा तो उसके हिसाब से उसको ठीक करना पड़ेगा। तो ये जो संयुक्त राष्ट्र के स्तर पर रिक्वेस्ट किया गया है, एक अर्जी दी गई है कि भाई आप कम से कम आईएईए की इंस्पेक्शन टीम को जाने दीजिए, इस पर भी रूस जो है अड़ा हुआ है और रूस इस पर इनकार कर रहा है, है ना। आगे बात करें, वहीं भारत के द्वारा भी इस पूरे मामले में चिंता जाहिर की गई है। मैंने इसके बारे में शुरू में बता ही दिया कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की एक बैठक में भी भारत के प्रतिनिधि के द्वारा इस विषय पर चिंता जाहिर की गई है और ये अपने आप में एक बड़ा कदम माना जा सकता है। अब यदि हम बात करें कि आखिर इस पूरे मामले में क्या विकल्प निकल कर सामने आता है, क्या हमारे पास में अल्टरनेटिव है, है ना, तो इस संयंत्र की सुरक्षा किसी तीसरे पक्ष को सौंपने का एक विकल्प यहाँ पर दिख रहा है, क्योंकि ये संयंत्र तो है यूक्रेन में और रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है कि नहीं, और रूस के कब्जे में अब यह संयंत्र चला आया है। अब आईएईए की टीम को भी जाने की इजाज़त नहीं दे रहा है रूस। ऐसे में ये एक अल्टरनेटिव निकलकर सामने आ सकता है कि हम किसी तीसरे पक्ष को ये कहें कि आप इस प्लांट की सुरक्षा की जिम्मेदारी लें और रूस से इसके बारे में आ, उसको मनवाने की कोशिश करें, उससे आ, कहें कि आप इस जो थर्ड पार्टी है, थर्ड पार्टी को एटलीस्ट इजाज़त दीजिए ताकि वो वहाँ पर जाकर करके इसकी सेफ्टी की जो भी कार्रवाई है वो करे, है ना। ये एक अल्टरनेटिव के तौर पर देखा जा रहा है। अब ये देखने वाली बात होगी कि रूस इस विषय पर क्या निर्णय लेता है, क्या उसे एक्सेप्ट करता है या फिर रिजेक्ट करता है। तो बहरहाल जो Zaporizzia Nuclear Power Plant में वस्तु स्थिति है उसके बारे में हमने आज के सेशन में डिस्कस किया, क्या चिंताएं हैं उस पर बातचीत की और किस तरीके से संयुक्त राष्ट्र ने, भारत ने और जी सेवन ने इस पूरे मामले में अपना अपना मत रखा है, इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया। क्या इसके लिए अल्टरनेटिव हो सकता है इस पूरे विषय में, इसके बारे में भी हमने बातचीत की। तो आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। Mudde Ki Baat कार्यक्रम में किसी और मुद्दे के साथ फिर से हम लोग मिलेंगे। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। All the best.